बिस्मिलर मान रही हैं, मसला मलेको फ्रेंड, वेलकम बेक टू देसी अमेरिकन मम व्लॉक, आज की वीडियो में हम व्लॉक नहीं बना रहे हैं, आज बनाऊंगी मैं चन्ना चाथ, यह मैंने छोले लिए छोले को बने उबाल के और इसे मेरे साइड में रख देए, इसमें दो हरी मिर्शी डालेंगे और एक टेबिली स्पून टेमाटर पेस्ट, तो इसमें यह सब चीज़े जाएंगी और मसाले वगर आप लोग अपनी मर्जी से कम जादा कर सकते हैं, अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो मिर्ची कम डालिएगा, मैं थोड़ी साही रखूंगी बह दो आपके हल्यी डालेंगे कुटी मर्चें हल्द अफेव इस्पून हाट सौस एस्टेबिल स्पून और वाइट विनिगर वन टेबिल स्पून त्वाहता है एफश्पून है यह मैं पतिली करम इचर लिए ऑइल को रंग लेंगे जब शाओ प्यास जाल दूंगी प्यास क और हमें इसको करना ही तैरा तरह हलका सा नारम करना है और साथ ही कश्मिर मेर्च भी डाल देंगे यह देखिजिए यह पर में दो हरी मिर्चे काटके दालने के बाद में इसे ती सेकेंड के लिए कटकला लूगी और चंचा चला देंगे और इसके साथी में chỉ में न कर गयेे हो चोड़े ड़ी चोड़े करें लाओ को सब्सक्राइब हम ईने बून लिए तोड़ी देर न करके फा आलरामि सब्सक्राइक भूनगए और इसे अच्छी तरह भून लेंगे ताके हमारी फ्रोजन सब्सजी थोड़ी सी भून जाए बहुत जादा हमें इसे निपकाना है क्योंकि फ्रोजन सब्सजी जल्दी कल जाती है तो हमें बिल्कुल इसे गलाना नहीं है हम ने एक स्टेडर मिनियर्ट इसे अधर कर लिया है अब में इसमें डॉल डून सारे मसाले जो हमें आपको दिखाए थे सारे मसाले लेंगे अच्छा सा सारे अधिमी din एक सारह डाल का हम इसे बहुन लेंगे अवह सारे मम दाल के बूलेंगे तो यहां में डाले है हाट सॉस तो यहां में डालने हाट सोस तो यहां में अच्छे तर भून लिया इसका ऑईल जो हमने डाला था मंटेबिल स्पून वह नजार आ रहा है अब में डालने की छोले डाल के हम इसे एक मिनट और भूनेंगे ताके अच्छी तरह लग जाए है तो हम इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे कि अ यह मैं अब शुल डाला कि इसे भूल लिया था हम एसे 2 मिनट के लिए दम पर रखने के बाद फिर में आगे दिखाथी कि दो मिनट के बाद हमने से खॉल लिया है और यह हमारा रेडि यह बस हम इसमे थोड़ सा अहरधानिया डालेंगे चॉप करके अहर्धानिया डालेंगे त्गरीम एक मुठी हरा धनी तो ज्सादा डालें तो अच्छा लगता तो हम इसे थोड़ सा हारा दन्य डालेंगे मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद में इसे डिश आउट करती हूं इक हम ने गड़ बहुत ही मज़ेकी हिमी बनी थी और घर में सब को पसंद आई और चोले मेरे घर में वैसे बहुत कम खाये जाते हैं लेकिन यह भूत ही मज़ेकी बनी थी तो इमिटों में खतम हो गएती है तो अमिदे कि आपको मीद्ध ऐक है पसंद आए ऑपना फीडबेक मुझे लाजमिंदेजेगा वीडियो पसंद आये तो शेयर जरूर किजेगा और अपना फीडबेक जरूर देजेगा मुझे आपके लाइक का कोमेंट किजेगा और इसके साथ ही मुझे लाफीज